मैं अपने बॉयफ्रेंड के साथ फिजिकल रही हूँ, क्या SSB में मेरा Virginity Test किया जाएगा और मुझे वहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा? सर, मैं अक्सर मास्टरबेशन करता हूँ, क्या इसकी वजह से मुझे मेडिकल में रिजेक्ट कर दिया जाएगा? सर, मेरे थोड़े से ब्रेस्ट जो हैं एबनॉर्मल हैं, साइज़ ज़्यादा है, क्या मुझे उसकी वजह से रिजेक्ट कर दिया जाएगा? दोस्तों, ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जिनके कि आप उत्तर लेना चाहते हैं, लेकिन आपको इन प्रश्नों का उत्तर कहीं नहीं मिलता है और वो आज हम राहगीर इंडिया में डिस्कस करेंगे। यूँ तो इस तरह के सवालों को अक्सर टैबू माना जाता है, लेकिन मैं समझता हूँ कि जब तक इनके प्रश्नों के बारे में आप डिस्कस नहीं करेंगे, आपको कोई बताएगा नहीं, आप हमेशा अंधेरे में ही रहेंगे और इधर-उधर से गलत लोगों का आप उनके आंसर लेते रहेंगे।
Welcome to Raahgeer India Defence Adda, जहां पर हम आपको SSB के लिए फुल ट्रेनिंग एंड गाइडेंस दे रहे हैं।
हमारे कैंडिडेट्स का SSB में प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा है और आप जैसे कि देख सकते हैं कुछ ही महीनों में ये हमारी सक्सेसेस हैं। लेडी कैडेट्स आज आर्म्ड फोर्सेस का एक परमानेंट फीचर बन गई हैं और लेडी ऑफिसर्स परमानेंट कमीशन के साथ-साथ अब सोल्जर्स जैसे कि प्रवोस्ट में भी लेडीज़ आना शुरू हो गई हैं। नेवी और एयरफोर्स में तो विमेन ऑलमोस्ट सारे डिपार्टमेंट्स में हैं, जो कि फाइटर जेट्स भी जिसमें कि इंक्लूड होता है। और दोस्तों, अगर हम बात करें मेडिकल स्टैंडर्ड्स की, तो मेडिकल स्टैंडर्ड्स लेडीज़ के लिए ये भी सिमिलर वैसे ही होते हैं जैसे कि जेंट्स के लिए होते हैं, सिर्फ उनकी फिजियोलॉजी जो है उसके हिसाब से उनके मेडिकल टेस्ट करे जाते हैं। सबसे पहले आज बात करते हैं मास्टरबेशन की, क्योंकि ये कॉमन फिनोमेना है और बोथ गर्ल्स एंड बॉयज़ इसे करते हैं। एक स्टडी के हिसाब से वर्ल्ड में 78% एडल्ट जो हैं मास्टरबेट करते हैं, जो कि 58% ऑस्ट्रेलिया में है और 92% बॉयज़ एंड girls दोनों ही अमेरिका में मास्टरबेशन करते हैं। चूँकि ये कॉमन फिनोमेना है, इसलिए इस पर खुलकर बात हमें करनी चाहिए। दोस्तों, मेडिकल टेस्ट के हिसाब से ये पाया गया है कि यूँ तो नॉर्मल मात्रा में मास्टरबेशन हानिकारक नहीं होती है, लेकिन अगर आपको इसकी आदत लग जाए तो ये मेंटली और फिजिकली आपको नुकसान दे सकती है। इसलिए अगर आप में इसकी लत नहीं है, अगर आप एडिक्टेड नहीं हैं, तो आपको SSB में इसके कारण रिजेक्ट नहीं किया जाएगा। अब बात करते हैं कुछ ऐसे टेस्ट जो कि सिर्फ लेडीज़ से रिलेटेड होते हैं, क्योंकि आर्मी में लेडीज़ की वैकेंसीज कम होती हैं और जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो काफ़ी टफ होता है, इसलिए आपको इसके बारे में पहले से तैयार रहना चाहिए। दोस्तों, हमारा इस टॉपिक पर एक अलग से वीडियो है जो कि आप यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं। कुछ ऐसे पोर्शन जो कि लेडीज़ से स्पेसिफिकली चेक करे जाते हैं वो होते हैं वेजाइना, यूरिथ्रा, ओवरी, यूटेरस और, अ, लेफ्ट एंड राइट यूरिटर।
Girls का एक्सटर्नल जेनिटिलिया का एग्जामिनेशन करा जाता है, जिसमें कि यूरिनरी इनकंटिनेंस, हर्निया, पेरेनियम आदि चीज़ें जो हैं चेक करी जाती हैं। एक्सटर्नल जेनिटिलिया के एग्जामिनेशन में आपकी क्लिटोरिस, यूरिथेरा, वेजिनल ओरिफिस और एनएस का नॉर्मल चेकअप करा जाता है ताकि वहाँ पर कोई आपकी इन्फेक्शियस डिसीज ना हो। यहाँ पर आपका Virginity Test नहीं होता है। सेम वे आपके एनएस और पेरिनियम का एक्सटर्नल एग्जामिनेशन करा जाता है। यहाँ पर अगर आप रिजेक्ट हो सकते हैं तो वो होती है यूरिनरी इनकंटिनेंस, यानी कि आपका इनवॉलेंट्री लीकेज ऑफ यूरिन। ये बहुत कम लोगों में ऐसा पाया जाता है और नॉर्मली जो हेल्दी इंडिविजुअल होते हैं उनमें ये प्रॉब्लम नहीं होती। दूसरा रिजेक्शन का कॉमन कारण होता है जेनिटल प्रोलैप्स, जहाँ की आपके जेनिटल ऑर्गन्स जो हैं अपनी नॉर्मल स्टेटस से नीचे आकर फिसल चुके होते हैं। ये या तो किसी एक्सीडेंट के कारण हो सकते हैं या नॉर्मल कंडीशन में भी हो सकते हैं। अगर ऐसे कुछ पोर्शंस आपकी वेजाइना से बाहर आ रहे हैं तो आप रिजेक्शन हो सकते हैं। पीसीओडी, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसीज, जिसमें कि बहुत सारी गर्ल्स मेरे से पूछती हैं, ये एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें कि बहुत टाइप की होती है। यहाँ पर ओवरीज कुछ ऐसा रिलीज करती हैं लाइक कि प्रीमेच्योर एग्स जो कि इवेंचुअली सिस्ट में बदल जाते हैं। ये कई टाइप का हो सकता है, जैसे कि irregular periods, hair loss, abdominal weight gain etcetera. Normal condition में ये रिजेक्शन नहीं होता है। अगर आपके एबनॉर्मल पीरियड्स हैं तब आपको रिजेक्शन नहीं मिलेगा, लेकिन बाकी सिम्टम्स अगर इसके साथ में हैं तो अब आप रिजेक्ट हो सकते हैं और आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए। आपके ब्रेस्ट का साइज़ अगर कोई बीमारी नहीं है तो ये रिजेक्शन का क्राइटेरिया नहीं होता है, बशर्ते कि आप नॉर्मल मेडिकल के जो स्टैंडर्ड्स हैं उनमें आ रहे हों। लेकिन अगर कोई आपको वहाँ पे इन्फेक्शियस डिसीज़ है तब आप वहाँ पर रिजेक्ट हो सकते हैं। लास्टली एक तो टेस्ट जो कि सिर्फ मैरिड वुमेन के लिए होते हैं, जिसमें कि आपका स्पेकुलम टेस्ट किया जाता है। स्पेकुलम एक ऐसा डिवाइस होता है जिसे कि वेजाइना के अंदर देखा जाता है और कर्विक्स को चेक करा जाता है। इसमें कि ये इंस्ट्रूमेंट आपकी वेजाइना के अंदर डाला जाता है और जिसमें कि चेक करा जाता है कि आपकी कोई एबनॉर्मल ग्रोथ तो नहीं है। ये सिर्फ मैरिड वुमेन के लिए होता है। दोस्तों, मेरा ये वीडियो डालने का ये पर्पस था ताकि आप ऐसे सवालों को अपने मन में रख, ना रखें जिसको कि आपको नॉर्मल बाहर जवाब नहीं दिए जाते हैं। ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमने गलत धारणाएं बना रखी हैं और हम उसके बारे में गलत सोचते रहते हैं। तो आपको अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो आप उसके आंसर्स हमारे को लिख सकते हैं, हमारे से पूछ सकते हैं और अपने SSB की तैयारी कर सकते हैं।
दोस्तों, इसके अलावा हमारे SSB गाइडेंस के course चल रखे हैं और हमारे कैंडिडेट्स ने लगातार हमें प्राउड फील करवाया है। हम आपकी यहाँ पर साइकोलॉजिकल, SSB गाइडेंस और ऑलमोस्ट फाइव डेज़ में जितना भी पढ़ाया जाता है वो सारा स्टेजेस हम आपको यहाँ पर देते हैं और आपको फुल गाइडेंस देके फुल तैयारी करवा के यहाँ से भेजते हैं।
Thanks for watching this channel. Do share it with others and do subscribe so that you can make full utilization of the videos posted by us. Thank you. Jai Hind.